राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं भक्तों? आप सब आई होप सभी अच्छे होंगे। मैं संगीता शर्मा, Bhakti Bhajan Riya के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो भक्तों, जो आज की वीडियो है, अक्षय तृतीया पे हम लड्डू गोपाल जी के लिए घर में इजीली पायल कैसे बना सकते हैं, जैसे कि मैंने वीडियो में बताया भी था। चाहे तो आप मोतियों से बना सकते हो, चांदी की लेके आ सकते हो, या फिर चांदी के जो घुंघरू होते हैं ना, और अलग से तार आता है वो लेके आ सकते हो, या फिर आप फूलों से बना सकते हो, तुलसी पत्र से बना सकते हो। बहुत सारी चीजों से घर में आप अपने हाथों से बिहारी जी को, लड्डू गोपाल जी को, राधा जी को पायल बना के पहना सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको यही दिखाऊँगी, अलग-अलग चीजों से, फूलों से, तुलसी से, तुलसी के जो मोती होते हैं उससे आप पायल घर में कैसे बना सकते हैं। और एक चीज और दिखा देती हूँ, जैसे मैं लड्डू गोपाल जी के लिए ये कंगन का भी काम करते हैं और पायल का भी, जैसे ये नीचे इस तरीके से ये पायल का भी काम करते हैं और ये हाथों के कड़े भी पहना सकते हैं, दोनों ही चीजें हैं। तो मेरे पास ये लड्डू गोपाल जी और राधा रानी के हैं, छोटे वाले के हैं, बड़े के तो नहीं है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये बन गई है पायल हमारे लड्डू गोपाल जी की। चाहे तो आप रेडीमेड लेके आ सकते हैं, इसमें छोटे छोटे ये कलरफुल मतलब घुंघरू की तरह लगे हुए हैं, है तो मोती, तो आप ये भी लेके आ सकते हो, या फिर पायल आती है ना मोतियों की, आप वो भी लेके आ सकते हो। तो मेरे पास ये है, देखते हैं, मैं भी सोच रही हूँ फूलों की, या फिर मैं तुलसी पत्र जो होते हैं ना, या फिर तुलसी के जो मोती होते हैं उससे पायल बना के लड्डू गोपाल जी को पहनाऊंगी, क्योंकि मेरे पास भी मोतियों की बहुत सारी पड़ी हुई है और चांदी की भी पायल है हमारी राधा रानी और लड्डू गोपाल जी की, जो पहले लड्डू गोपाल है मेरे पास, और राधा रानी माधव की तो नहीं है अभी चांदी की, और चांदी की ना काली बहुत जल्दी हो जाती है। तो मैं सोच रही हूँ अब की बार तुलसी पत्र और फूलों से मैं लड्डू गोपाल जी की पायल बनाऊंगी। तो चाहे तो आप इस तरीके की मोती वाली लेके आ सकते हो, ये जो रखी है, और एक ये वाली पायल है हमारे लड्डू गोपाल जी की और राधा रानी की भी है। तो ऐसी भी पायल है लड्डू गोपाल जी की और राधा रानी की। तो ये भी मेरे पास सभी की पायल है, ये रखी है पायल। और ये हमारे केशव बाबू की हैं, ये केशव की हैं। तो आप ऐसी रेडीमेड भी लेके आ सकते हो दुकान से, जहाँ लड्डू गोपाल जी का सामान मिलता है। तो ऐसी मेरे पास सभी की पायल हैं, केशवी की भी हैं, राधिका की भी हैं, सभी की पायल हैं। तो मैं आपको दिखाऊंगी जो आर्टिफिशियल फ्लावर आते हैं ना, इस तरीके के जो फ्लावर हैं, चाहे तो आप इनसे भी बना के लड्डू गोपाल जी को पायल पहना सकते हो। इस तरीके के जो फूल होते हैं ना, तो इसमें और भी कलर के फूल आते हैं, कई कलर के। आप कलरफुल पायल भी पहना सकते हो लड्डू गोपाल जी को। तो ये मैंने दो कलर के फूल लिए हैं और इससे हम पायल बनाएँगे। तो आप चाहे तो सुई धागा ले सकते हो या फिर ना एक तार आता है, पतला सा तार आता है, ये ये पतला सा तार आता है, ये ले सकते हो या फिर सुई धागा। तो मैं आपको इसी से बना के दिखाऊँगी पायल लड्डू गोपाल जी की। बहुत इजीली तैयार हो जाएगी लड्डू गोपाल जी की पायल। तो ये मैंने तार लिया है और इसको आराम से ना, तार में बहुत जल्दी होता है, धागे में थोड़ा टाइम लगता है। तो मैं बना रही हूँ इसमें ये जो तार है, तो इससे मैं लड्डू गोपाल जी के कंगन वगैरह भी बना लेती हूँ। मोतियों के इजीली ना बन जाते हैं। अब मैंने ले लिया एक ग्रीन कलर का फ्लावर जो मैं बीच में लगाने वाली हूँ। तो मैं देखती हूँ लड्डू गोपाल जी को ओरिजिनल फूल की बनाती हूँ या फिर ये वाले जो फ्लावर आते हैं इसकी बनाती हूँ। तो अभी ये पूरी माला मतलब कि ये पूरी पायल हम बना लेते हैं। तो मैंने इसमें छह फूल लगाए हैं, बल्कि ये तो बड़े लड्डू गोपाल की पैर की है। तो आप अपने लड्डू गोपाल जी के हिसाब से देख लें, छोटे हैं या फिर बड़े लड्डू गोपाल हैं, उस हिसाब से आप पायल बना सकते हो। तो ये बन गई लड्डू गोपाल जी के पैरों की पायल और इसको जब हम पहनाएँगे तो इसको गोल कर देंगे और यहाँ से हल्का सा हम तार मोड़ देंगे। तो मैंने तो ये बड़े लड्डू गोपाल जी के पैर की बनाई है। आप छोटे ले सकते हो, छोटे फ्लावर भी आ सक, आते हैं, वो भी ले सकते हो या फिर ओरिजिनल फूल भी ले सकते हो। तो आप इस तरीके की भी पायल बना सकते हो। अब मैं दिखाऊँगी ओरिजिनल जो तुलसी पत्र होते हैं, उसको आपको तुलसी के पत्ते ले लेने हैं। तो ये मैंने लिए हैं तुलसी के पत्ते, जिससे हम लड्डू गोपाल जी की पायल बनाएँगे। तो जैसे मैंने बताया, आप तार में ले सकते हो या फिर धागे में भी ले सकते हो। हम बनाएँगे लड्डू गोपाल जी के लिए जो तुलसी पत्ते होते हैं ना, उससे ओरिजिनल वाले तुलसी पत्ते से हम माला बनाएँगे। तो ये मैंने कुछ तुलसी के पत्ते ले लिए हैं और मैंने ले लिया है वही पतला वाला तार जो मैंने आपको दिखाया। तो उसको हम चाहे आप धागा ले सकते हो, मर्ज़ी है, और चाहे ना आप लैस भी ले सकते हो। तो अभी मैं दिखाती हूँ मैं कैसे बनाऊँगी लड्डू गोपाल जी के लिए तुलसी पत्र से माला। तो ये मैंने तुलसी पत्र ले लिया है और इसको हम इजीली इस तरीके से डाल देंगे तार के अंदर। तो अभी मैं दो तुलसी पत्र डालूँगी, उसके बाद ना मैं इसमें घुंघरू भी डालूँगी, जो आते हैं ना घुंघरू, आप चांदी के ले सकते हो घुंघरू, या फिर आप जो बाज़ार में मतलब कि लोग आर्टिफिशियल आते हैं ना, वो भी ले सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है। अब मैं इसमें ना एक मेरे पास अभी मैं लेके नहीं आई हूँ, मेरे पास तो रखे हुए थे थोड़े से चांदी के घुंघरू हैं, वो डाल के दिखाऊँगी आपको मैं। तो एक ना मैं साइड में डालूँगी ये ये घुंघरू ऐसे, और एक मैं यहाँ पर डाल दूँगी। दो पत्ते डाल दिए तुलसी के और एक घुंघरू मैं इस तरीके से ये मैंने लगा दिया है यहाँ पर बीच में। अब दो पत्ते फिर लगाऊँगी मैं तुलसी के इसी तरीके से, और उसके बाद फिर हम घुंघरू लगा देंगे एक। और आप देख सकते हो ये बजने वाले हैं, एक बिना बजने वाले भी आते हैं घुंघरू और बजने वाले भी, वो आपकी मर्जी है। वैसे तो बजने वाले ही लेने चाहिए, हमारे लड्डू गोपाल जी पूरे घर में और हमारी राधा रानी घूमेंगी तो बज बजेंगे घुंघरू, बजने वाले ही अच्छे लगते हैं मेरे को तो। तो इसी तरीके से मैं बना लूँगी ये पायल। ये ऐसे आएँगे, दो दो पत्ते आएँगे बीच में। तो अभी लड्डू गोपाल जी की ये पायल बन गई है, आप देख रहे हो बजने वाली। और ये जो तार है, जब हम लड्डू गोपाल जी को पहनाएँगे, इसको हम इस तरीके से मोड़ देंगे। और बाद में ना ये तुलसी पत्र जब सूख जाए तो आप निकाल लेना, आप इसको यूज कर सकते हैं अपनी चाय वगैरह में, नहीं तो वापस से तुलसी जी के गमले में भी डाल सकते हो, फेंकने नहीं है। तो एक ये आप इस तरीके से तुलसी माला बना के लड्डू गोपाल जी को पहना सकते हो। तो मैंने ये आपको दो तरह की दिखा दिया है। एक और दिखा, आप ऐसी पायल लड्डू गोपाल जी को पहना सकते हो। तो मैंने आपको दो तरह की, की पायल दिखा दी है। एक ये है, जैसे कि ये लेस है, लड्डू गोपाल जी की ड्रेस वगैरह में लगाते हैं, तो मेरे पास काफी सारी रखी हैं। और एक ना घुंघरू वाली भी लेस आती है, वो ड्रेस में लगी हुई है, है नहीं, नहीं तो मैं वो भी दिखा देती। तो जैसे मैंने आपने देखा होगा वीडियो डाली थी लड्डू गोपाल जी का, मैंने तुलसी पत्र से श्रृंगार किया था, तो वो तुलसी पत्र लड्डू गोपाल जी की बॉडी पे कैसे लगाए थे, तो मैं दिखाऊँगी लड्डू गोपाल जी को आप ये वाली पायल कैसे पहना सकते हो। जैसे ये आप देख रहे हो पूरी पायल का ही लुक कर रही है, स्टोन वाली पायल है। तो इसके ऊपर हम ना तुलसी पत्र इस तरीके से लगाएँगे एक एक करके, ये ऐसे। और वो लगाने कैसे हैं, यहाँ पे आप थोड़ा सा चंदन लगाएँगे जिससे वो चिपक जाए। तो मैं आपको लगा के भी दिखा देती हूँ। थोड़ा थोड़ा चंदन लगाना है क्योंकि ये परमानेंट तो पायल बनेगी नहीं, आप उस दिन अक्षय तृतीया पे पहना सकते हो अपने लड्डू गोपाल जी को।
और भक्तों, ये है रिक्वेस्टेड वीडियो कि मैम लड्डू गोपाल जी के लिए मोतियों से, तुलसी से आप पायल बनाना बता दीजिए, क्योंकि मैंने जब अक्षय तृतीया की जो वीडियो डाली थी, अक्षय तृतीया पे लड्डू कैसे बनाएँ लड्डू गोपाल जी के लिए चंदन का, तो मैंने उसमें बताया था आप पायल मोतियों की भी पहना सकते हो, तुलसी पत्र की, फूलों की पहना सकते हो। तो इसलिए मैं ये वीडियो डाल रही हूँ। अब मैंने ले लिया थोड़ा सा चंदन और यहाँ पे लगाएँगे हम थोड़ा सा चंदन। थोड़ा चंदन आप टाइट ही घोलना जिससे तुलसी पत्र चिपक जाए। तो ये तुलसी पत्र हम इस तरीके से लगा देंगे। आपने देखा था लड्डू गोपाल जी को जो मैंने फूलों से श्रृंगार किया था, तो मैंने पहले चंदन ही लगाया था, उसके बाद लड्डू गोपाल जी को तुलसी पत्र लगाया था उनके, और फूल भी इसी तरीके से लगाए थे। तो ये आप पायल तुलसी के पत्ते से इस तरीके से बना सकते हो। तो थोड़ा थोड़ा आप चंदन लगाते जाएँ थोड़ी थोड़ी दूरी पे, और ये तुलसी पत्र लगाते जाएँ, और उसके बाद आप लड्डू गोपाल जी को ये पायल धारण करा सकते हो अक्षय तृतीया वाले दिन। और अब तो भक्त तो ये हो गई लड्डू गोपाल जी की तुलसी पत्र से जो पायल हमने तैयार करी, ये हो गई। इसको आप जब लड्डू गोपाल जी के ना आप पहले पैरों में ये जो है ये बाँध सकते हो, आप किसी चीज से चिपका सकते हो, टेप वगैरह से भी चिपका सकते हो, या फिर आप थोड़ा सा तार ले लें, इसके अंदर होल है वो भी हो जाएगा। अगर लेस है उसमें भी आप इजीली कर सकते हो, या फिर धागे से भी बाँध सकते हो। जैसे सुई धागे से ले लें और ये गोल करके घुमा के बाँध दे और ये इजीली पायल बंध जाएगी। और ये लड्डू गोपाल जी के आप तुलसी पत्र, मैंने बताया आपको चाहे तो ये वाली बना के पहना सकते हो, चाहे ये वाली, ये तो बिल्कुल इजी तरीके से पहनाई जाएगी। और ये भी जो मैंने बता दिया, आप सुई धागे से थोड़ा सा इसको एक दो टाके लगा के जब पहनाए लड्डू गोपाल जी का पैर का साइज ले लें, उस हिसाब से आप पहना दें। तो ये है लड्डू गोपाल जी की पायल जो हमने चंदन से बनाई है। अब मैं दिखाऊँगी आपको, आप लड्डू गोपाल जी लैस आप कोई सी भी ले सकते हो, अगर जब अगर लैस से बनानी है, अगर खाली लैस भी लगानी है तो आप फैंसी सी लैस ले सकते हो। जैसे ये फैंसी लैस है, आप देख रहे होंगे। इसमें आप ना ये जो लैस है थोड़ी चौड़ी है, इसको या तो आप इतनी भी रख सकते हो अगर लड्डू गोपाल जी बड़े हैं आपके। अगर छोटी करनी है तो आप इस तरीके से बीच में से सिल के और यहाँ पे एक एक ना घुंघरू टक कर सकते हो सुई से, या फिर मोती भी कर सकते हो। तो मैंने आपको दिखा रही हूँ, मैं सिल के नहीं दिखा रही हूँ। आप इस यहाँ पर मोती लगाएँगे या फिर घुंघरू लगाएँगे, पीछे से एक एक करके टक करते रहेंगे तो ये भी आपकी पायल तैयार हो जाएगी। लड्डू गोपाल जी के साइज से आप ये नाप के पहना सकते हैं। अब बनाएँगे हम मोतियों से और घुंघरू होते हैं उससे हम पायल तैयार करेंगे। तो ये मैंने तार ले लिया है और ये घुंघरू डाल लिया है अब इसके अब इसके अंदर मैं मोती डाल लूँगी। जो भी आपको मोती मिल जाए मार्केट में आप वो लेके आ सकते हो। तो मेरे पास ये रेड कलर का मोती है तो मैंने ये डाल लिया है। तो इसमें मैं चार मोती डालूँगी, फिर घुंघरू लगाऊँगी। पहले मैं चार मोती डाल लेती हूँ, उसके बाद इसके अंदर हम फिर एक घुंघरू डाल लेंगे। तो ऐसे मैं डालती रहूँगी घुंघरू और मोती। इसी तरीके से पूरी पायल मैं तैयार कर लूँगी। अब इसके अंदर तो अभी हमने मोती से और घुंघरू से ये पायल तैयार करी है। तो घुंघरू आप दो भी लगा सकते हो साइडों में या फिर बीच में, ये आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। तो ये पायल हो गई है हमारी तैयार। और भक्तों, आप जैसे खाली, मैंने जो आपको शुरू में बताया, आप खाली ना चांदी का तार भी ला सकते हो। अगर आपको चांदी की पहनानी है तो आप खाली चांदी का तार भी ला सकते हो। और ये मोती आते हैं चांदी के, वो ला सकते हो। खाली तार से और ये जो घुंघरू होते हैं उससे भी पायल तैयार कर सकते हो। वो भी दिखा देती हूँ मैं आपको, वो कैसे तैयार करोगे आप। एक पायल मैं आपको वो भी बना के दिखा देती हूँ छोटी सी। जैसे ये तार है और ये है घुंघरू। अब इसके अंदर हम सारे घुंघरू ऐसे डाल देंगे। पिछली बार मैंने अपनी राधा रानी के लिए और लड्डू गोपाल जी के लिए यही पायल बनाई थी, चांदी के घुंघरू लाके। और ये तार भी मिल जाता है सुनार की दुकान पे, ये जो दिखा रही हूँ मैं ना तार, ये भी मिल जाता है। तो आप ऐसे भी बना के लड्डू गोपाल जी को पायल पहना सकते हो। घुंघरू छोटे बड़े कोई भी ले सकते हो। तो आप ऐसे भी पायल तैयार कर सकते हो अपने लड्डू गोपाल जी की। चाहे तो ये जो ओरिजिनल फूल होते हैं आप इससे भी पायल बना सकते हो। छोटे भी आते हैं फूल, बड़े भी आते हैं। तो मैंने तो ये बड़े लड्डू गोपाल जी की बनाई थी, अभी श्रृंगार किया था ना फूलों से, तो ये पायल बनाई थी उनकी। तो मैं उनका फूलों से सर का भी किया था और कानों का, मतलब सब कुछ फूलों की ज्वेलरी बनाई थी उनके लिए। और आपके छोटे से कान्हा जी हैं तो आप इसमें जो फ्लावर होते हैं इसकी पत्तियां ले सकते हो, उससे भी बना सकते हो सुई धागे से, और वो भी पहना सकते हो आप। तो ये तो मैंने बड़े लड्डू गोपाल जी की बनाई थी इसलिए दिखा दी है। लड्डू गोपाल जी को अक्षय तृतीया पे इनमें से कोई भी पायल बना के पहना सकते हो, कोई भी मोती ला सकते हो, कोई भी पायल पहना सकते हो। अगर आप चांदी की लाना चाहते हो तो चांदी की भी ला सकते हो। तो अभी इस वाली वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मिलेंगे आपसे दूसरी वीडियो में। राधे राधे।